गुड इवनिंग बच्चों, कैसे हैं आप? आई होप आप अच्छे हैं और अच्छे ही रहेंगे। माता-पिता का आशीर्वाद और अपने गुरुजनों का, टीचर्स का आशीर्वाद एक ऐसी पूंजी होती है जो सभी बच्चों को हमेशा खुश रखती है। आज मैं इसलिए आपके सामने प्रेजेंट हूँ कि कई दिनों से मेरे मन में एक व्यथा यानी एक कॉन्स्टर्नेशन, एक व्याकुलता चल रही थी। वो इसलिए थी क्योंकि कोई भी आप पेपर पढ़ो तो कहीं न कहीं एक ऐसा समाचार आपको मिल जाता है जिसमें किसी के सुसाइड करने का मैटर होता है। और जब से ये सुशांत सिंह राजपूत का मैटर सुसाइड केस में आया, अभी तो उस पर बहुत सारी बातें हो रही हैं फिलहाल, लेकिन जब से आया तब से मैं सोच रहा हूँ कि ऐसे लोग जिनके पास इतना पैसा होता है, इतनी शोहरत होती है, इतनी सारी फैसिलिटीज़ होती हैं, इतने सारे लोग होते हैं उनके साथ, वो कैसे ऐसा जज्बा उत्पन्न कर लेते हैं? क्या उनके पास कोई ऑप्शंस नहीं होते हैं? क्या सुसाइड करना ही उनके पास एक ऑप्शन होता है? क्या लोगों की सलाह नहीं होती उनके पास? क्या उनके पास वो लोग नहीं होते हैं जो साइकोलॉजिकली उन्हें समझा सकें कि सुसाइड किसी भी चीज़ का समाधान नहीं है? उस घटना के बाद अभी कल मैं पढ़ रहा था पेपर में, तो मेरे यहाँ मैंने सुना कि एक, अ, मतलब एक साल पहले शादी किए हुए एक बच्चे ने, हमारे यहाँ मेहनाजपुर है, वहाँ पे एक बच्चे ने पहले झगड़ा किया अपनी वाइफ के साथ, फिर जाके कमरे में फांसी लगा लिया, फिर उसकी वाइफ ने देखा कि वो फांसी लगा के मर गया है, तो फिर एक साल के छोटे से बच्चे को उसने कमरे से ज़बरदस्ती रोता बिलखता बाहर किया और खुद पे सुसाइड कर लिया। और भी बहुत सारे केसेस ऐसे होते हैं बच्चों, बहुत सारे आप खुद जानते हैं। प्रश्न ऐसा क्यों हो जाता है? यानी हम कहीं न कहीं अपने ऊपर जो हमारी कंट्रोलिंग पावर है वो हम इतनी खो देते हैं, इतना हम शक्तिहीन हो जाते हैं, शक्तिहीन हो जाते हैं कि हम सुसाइड करने के लिए तैयार हो जाते हैं। एक बार नहीं सोचते हैं, माँ ने नौ महीने अपनी कोख में रखा, पिता ने अपने खून से सींचा हमें, फिर जब हम दुनिया में आए तो फिर उन्होंने अपने बहुत सारे सपने, बहुत सारे ख्वाब हमारी आंखों में संजोए, अपनी आंखों में पलते ही रहने दिया। और फिर हमने इन सब चीज़ों को भुला करके एक झटके में क्या कर लिया, ये लीला आपने समाप्त कर ली।
This can not be justified, can never be justified my children. बहुत बार ऐसा होता है, मेरे जैसे लोग, आप जैसे लोग परिस्थितियों से हारने लगते हैं। ऐसी कंडीशंस हो जाती हैं जहाँ हमारे पास हमें लगता है कि कोई Solution नहीं है, there is no solution to the problems, हमें ऐसा लगता है। बट फिर मैं कहूँगा ये कभी समस्या का समाधान नहीं हो सकता है, क्योंकि जिंदा रहना जरूरी है बच्चों। अगर आप जिंदा, हम जिंदा रहेंगे तो तमाम चीजें हमारे सामने हैं, तमाम समाधान हैं। बहुत बार आपने महसूस किया होगा जिस समय समस्याएँ आती हैं उस समय हमें ऐसा लगता है कि अब इसके बाद क्या होगा, कैसे होगा, और फिर कुछ समय बाद उसका समाधान मिल जाता है, कोई ना कोई रास्ता निकल आता है। यानी ऐसी कोई समस्या है ही नहीं जिसका कोई समाधान ना हो। हाँ, परेशानियाँ होंगी, कुछ जलालतें होंगी, दिक्कतें होंगी, लेकिन उनसे हार जाना समस्या का समाधान कभी नहीं हो सकता है। ये घटनाएँ, स्पेशली सुशांत सिंह राजपूत की घटनाओं ने, घटना ने मुझे बहुत अधिक व्यथित किया, दुख दिया कि एक शख्स इतना मजबूत, जिसने इतनी अच्छी अच्छी मूवीज दी हैं, इतने अच्छे से सीरियल्स दिए हैं, एक मूवी में उसने खुद ये मैसेज दिया कि सुसाइड किसी चीज का समाधान नहीं हो सकता है, और वो शख्स सुसाइड कर लेता है। This is surprising, not surprising, perhaps embarrassing as well. तो कहीं कहीं बच्चों मैं बस ये कहना चाहता हूँ, परिस्थितियों से लड़ना सीखें हम आप, घबराएँ ना। मैं भी बहुत कुछ झेलता हूँ बच्चों, बट क्या उसका समाधान सुसाइड है? अगर मैं पहले जब झेल रहा था बहुत कुछ, तब अगर कर लिया होता तो क्या आज यहाँ पे होता? नहीं होता। यानी कहीं कहीं मैंने धैर्य दिखाया होगा कि नहीं, मुझे लड़ना है, अपनी परिस्थितियों से उन पर विजय प्राप्त करना है, ओवरकम करना है उनको। तो फिर आज अगर मैं ऐसा सोच कर यहाँ हूँ, आप ऐसा सोच कर हैं, तो समझें कि हमें यही प्रदर्शित करना है, यही शो करना है, इसी डिटर्मिनेशन को हमको साथ लेकर चलना है कि परेशानियाँ अस्थायी नहीं होती हैं। अगर दिन है तो फिर रात होगी, लेकिन रात होगी तो हर हाल में उसकी सुबह भी होगी। अगर छांव है तो धूप होगी। ऐसा असंभव है बच्चों कि कोई एक प्रकृति हमेशा उपस्थित रहे, तो ऐसा असंभव है कि कोई समस्या हमेशा हमारी आपके साथ बनी रहे। तो फिर क्यों हारे हम? हम क्यों नहीं उस सुबह का इंतजार करें जो उस काली रात की परछाई को हटा करके आनी है? हम क्यों नहीं उस खुशी का इंतजार करें जो हर एक गम को हटा करके आनी है? तो इंतजार करें बच्चों, सही समय का इंतजार करें। हम कोई सुशांत सिंह राजपूत का एग्जाम्पल ले लें कि हम इसी समस्या को, मतलब इसी समाधान को अपना रास्ता बना लें कि चलो अपनी जीवन की लीला ही समाप्त कर लेते हैं, सुसाइड कर लेते हैं। This can never be a solution to the problems. ये कभी नहीं हो सकता है, ठीक है।
मजबूत बने। आप मान के चलें कि जिंदगी है तो उसमें समस्याएं होंगी, रास्ते हैं तो कहीं ना कहीं स्मूथनेस के साथ उनमें रफनेस भी होगी। ऐसा असंभव है कि सारे रास्ते एक जैसे हों, परेशानियां रहेंगे, खड्डे आएंगे, विचलन होगा, लेकिन हम हर परिस्थिति से आगे निकल करके उन पर विजय प्राप्त करके आगे ही बढ़ते रहेंगे, हारेंगे नहीं बच्चों। हमेशा बहुत बार आप असफलताएं झेलते हैं तो क्या उनका समाधान कुछ और है? नहीं, उनका समाधान केवल एक है, अपने आप से कहना कि वी कैन, वी विल, हम कर सकते हैं, हम करके दिखाएंगे। अपनी माता के लिए, अपने पिता के लिए, अपने भाइयों के लिए, अपनी बहनों के लिए, अपने परिवार के लिए, अपने समाज के लिए, अपने देश के लिए हम कुछ करके दिखाएंगे। कुछ ऐसा जो दूसरों से अलग होगा, उनसे बेहतर होगा, और तभी सही मायने में हमारी क्या होगी, जीत होगी बच्चों। तो कभी भी हारे नहीं। परेशानियां जिंदगी का एक अंग है, असफलताएं सफलताओं का एक पिलर तैयार करती हैं। तो फिर हम क्यों हारें उन असफलताओं से? क्यों नहीं उस पिलर को बनने का इंतजार करें, उस पिलर को बनाने के लिए अपना सारा प्रयास करें, अपना 100% डेडिकेशन, डिवोशन, ऑनेस्टी, हार्डवर्क दें, ताकि एक दिन उस सफलता को हम क्या कर सकें, महसूस कर सकें, जिस सफलता को महसूस करने से बहुत पहले ही बहुत सारे लोग अपने जीवन को समाप्त कर लिया करते हैं। हम ऐसे नहीं बनेंगे। हम क्या बनेंगे? हम जज्बा दिखाएंगे, मेहनत करेंगे, हर समस्या का समाधान निकालेंगे और अपने आप से कहेंगे कि ये दिन गुजर जाएगा, ये वक्त गुजर जाएगा, अर्थात गम की ये स्याह जो काली रात है वो हर हाल में क्या हो जाएगी, गुजर जाएगी। हमेशा खुश रहें बच्चों। चूंकि ये घटना बहुत तोड़ने वाली थी कि एक शख्स जो इतना मजबूत था, आखिर उसने ऐसा क्यों कर लिया। हाँ, कहा जा सकता है परेशानियां थी, फ्रस्ट्रेशन था, डिप्रेशन था, लेकिन उसका सॉल्यूशन सुसाइड नहीं था बच्चों। ठीक है, तो मजबूत बने, कभी भी ऐसा ना सोचें कि कोई एक गम हमेशा रहेगा, कोई परेशानी हमेशा रहेगी। इसलिए अपने आप से कहें, असफलताएं कभी भी आपके इरादों के उस पर्वत को डिगा नहीं सकती हैं। आप हमेशा आगे बढ़ते रहेंगे। ठीक है, खुश रहें, हमेशा खुश रहें और पॉजिटिव अप्रोच के साथ सोचें। Thank you.